Hello student students ICSE class tenth board examination 2023 का टाइम टेबल आ गया कल। टाइम टेबल इतना बैलेंस है कि काफ़ी स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा खुश हैं कि नहीं सर ये टाइम टेबल काफ़ी अच्छा है। क्योंकि स्टूडेंट इसमें क्या किया है, देखिए हर पेपर में हॉलीडेज़ जो है बैलेंस हॉलीडेज़ है। 27 को आपका इंग्लिश पेपर वन, तो फिर एक दिन का हॉलीडे, फिर आपका इंग्लिश पेपर टू फर्स्ट को है। 28 क्योंकि फरवरी 28 का, ये 29 का नहीं है स्टूडेंट। कॉमर्स के स्टूडेंट के लिए सीएस का एग्जामिनेशन आपका, उसके लिए एक छुट्टी मिलेगी। सैटरडे आर्ट पेपर वन है, ग्रुप थ्री जिसने आर्ट लिया हो। मार्च सिक्स को, मतलब जिस साइंस वाले स्टूडेंट या डायरेक्टली स्टूडेंट्स एक से लेके छः, मतलब पाँच दिन का हॉलीडे आपको हिस्ट्री के लिए मिल जाएगा, फाइव डेज़ का हॉलीडेज़। तो इसमें आप अच्छी खासी रिविजन्स कर सकते हो, अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके बाद स्टूडेंट देखिए मैथमेटिक्स पेपर के लिए फोर डेज़ का हॉलीडेज़ है। मैथमेटिक्स छः के बाद डायरेक्टली दस को है स्टूडेंट्स, तो छः और दस को डायरेक्टली जो आपका एग्जामिनेशन है हिस्ट्री और मैथमेटिक्स, वहाँ पे आप अपने पहले ईजी चैप्टर खत्म करना है स्टूडेंट्स। सबसे पहले ईजी चैप्टर खत्म करके, और कोई भी एक चीज़ याद रखना है स्टूडेंट, मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन के लिए स्टूडेंट आपने दिसंबर तक पहले अपना पोर्शन खत्म कर दीजिए। दिसंबर तक आपका पोर्शन सारे चैप्टर हो जाने चाहिए स्टूडेंट्स, कि कुछ भी बचना नहीं चाहिए। फिर उसके बाद जनवरी से लेके फेब तक आपको प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि ट्वेंटी सेवन से एग्जामिनेशन स्टार्ट है, तो मतलब आप बीस बाईस तक, बाईस तेईस तक समझ लीजिए स्टूडेंट, आप सिर्फ सारे सब्जेक्ट का एक कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे, पर उसके बाद आप सब्जेक्ट वाइज पढ़ेंगे जो सब्जेक्ट आपका बोर्ड एग्जामिनेशन से। तो मैथमेटिक्स के जो चार डेज हॉलीडेज रहेंगे उसमें स्टूडेंट आपको डिवाइड करनी है चार ग्रुप ऑफ चैप्टर, या तो तीन दिन में ग्रुप ऑफ चैप्टर डिवाइड कर लीजिए, एक दिन में आपको दो या तीन पेपर सॉल्व करेंगे, वो भी टाइमिंग टाइमर रख के स्टूडेंट, तब जाके मार्क्स ऐसे स्टूडेंट ninety nine, ninety eight, ninety seven marks ऐसे नहीं आते हैं स्टूडेंट, उसके लिए काफ़ी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। सेम स्टूडेंट आप देख सकते हो फिजिक्स के लिए भी, यहाँ देखिए आर्ट पेपर टू जोग्राफी हो गया आपका, तेरह तारीख को जोग्राफी, यहाँ पे स्टूडेंट मैथमेटिक्स वाइज जोग्राफी डायरेक्टली आपको एग्जामिनेशन देंगे, तो यहाँ पे भी हॉलीडेज है जिसमें जोग्राफी में आप अच्छा खासा, मतलब इस बार एसएस जो है हिस्ट्री जोग्राफी सेक्शन में जैसे हम लोग सोच रखे कि ninety seven ninety eight marks, मतलब आउट ऑफ एटी सेवेंटी फाइव से लेके सेवेंटी नाइन तक आप एसएस के कॉम्बिनेशन में एग्जाम में मार्क्स ला सकते हो स्टूडेंट्स, ये ध्यान रखना। आपको काफ़ी पेपर स्टूडेंट्स मैं आपको इस वीडियो में भी रखूँगा, कुछ पीपीटी है वो भी रखूँगा जिससे आप उसे अपलोड कर सकते हो। स्टूडेंट्स मेरे चैनल में ज्वाइन बटन दबाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हो। जितने स्टूडेंट्स मेरे चैनल में ज्वाइन बटन मतलब मेरा सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन लेंगे उनको मैं अपने पर्सनली भी हेल्प करूंगा, मतलब कि जैसे उन स्टूडेंट से पर्सनली चैट करूंगा, उन स्टूडेंट को अगर रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो स्टूडेंट आप लोगों आप लोगों के लिए मैथ्स और फिजिक्स के मैं जूम पे आपसे लेक्चर्स भी ले लूँगा। उससे क्या रहेगा कि आपसे मैं पर्सनली कनेक्टेड रहूँगा, कुछ भी रहेगा मैं डायरेक्टली आपको बोर्ड के बारे में, कुछ पेपर के बारे में, कैसा question paper आने वाला, बहुत सब सारी हेल्प करूँगा स्टूडेंट्स। देखिए स्टूडेंट्स अब यहाँ पे इसके बाद फिजिक्स पेपर में, फिजिक्स पेपर में स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा एमसीक्यू के बारे में आपसे मैं कर, सॉल्व करने वाला हूँ, पेपर भी काफ़ी प्रोवाइड करूँगा स्टूडेंट, मेरे पास बहुत पेपर्स हैं जिससे मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। फिजिक्स पेपर में स्टूडेंट जो आपको हॉलीडेज़ है यहाँ पे फोर्टीन के क्योंकि ई वी एस हमारा ज्योग्राफी के बाद डायरेक्टली आपको फिजिक्स थर्टीन के बाद सेवनटीन मतलब चार दिन का हॉलीडेज आपको फिजिक्स में मिलेगा। इसमें स्टूडेंट न्यूमेरिकल के लिए ध्यान रखना, न्यूमेरिकल आपको कम से कम एटलीस्ट ऐसा नहीं हर दिन पूरे दिन न्यूमेरिकल लेके तीन से चार चैप्टर आपको डिवाइड करने हैं पर दिन में, और जिससे आपका न्यूमेरिकल और कॉम्बिनेशन डेरिवेशंस और फिर उसके बाद आपके रे डायग्राम, ये सारी चीज़ों को डिवाइड करके आपको फिजिक्स सॉल्व करना पड़ेगा स्टूडेंट। एमसीक्यू पे खास होकर, क्योंकि कंटेंट क्लियर रहेंगे तो ही आपके एमसीक्यू, क्योंकि इस एग्जामिनेशन में जो एग्जामिनेशन स्टूडेंट हो रहे हैं, मार्क्स बच्चों के जो जा रहे हैं ना एमसीक्यू में जा रहे हैं, मतलब आउट ऑफ मार्क्स जब बच्चों को नहीं आ रहे हैं, जैसे आउट ऑफ 80, 77, 78, तो वो मार्क्स गए कहाँ हैं, एमसीक्यू में। क्योंकि स्टूडेंट एमसीक्यू हम कॉम्प्लिकेटेड और क्लोज आंसर के हिसाब से कुछ एमसीक्यू में, जिससे क्या हो जाता है कि बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि यही आंसर ये आंसर है, उसमें एमसीक्यू मार्क्स चले जाते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट आपको केयरफुल रहना है। पेपर टाइम टेबल इतना बैलेंस है कि काफ़ी बच्चे खुश हैं और इस टाइम टेबल से आप काफ़ी अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो स्टूडेंट्स। लास्ट पेपर आपका 29 मार्च को है। हिंदी में भी आपको देखो, हिंदी जहाँ पे आपको 97, 98 इसको स्कोर करना है, एसएस और इंग्लिश और मैथमेटिक्स, ये कॉम्बिनेशन ग्रुप थ्री तो स्टूडेंट आने वाला है। आपको चार पेपर पर टारगेट करना है स्टूडेंट, चार पेपर को टारगेट कर लीजिए, hundred percent you can score ninety seven percent plus. मैं हेल्प करूँगा अपने चैनल के थ्रू भी, आप चाहिए तो ज्वाइन बटन दबाइए, सब्सक्रिप्शन कीजिए और फिर डायरेक्टली हम लोग, मैं आपको उसमें एक अपना पर्सनल इसका अपना पर्सनल चैट का एक लिंक उसमें डाल दूंगा स्टूडेंट टेलीग्राम का, जिससे क्या रहेगा कि डायरेक्टली हम लोग बातें करेंगे, वो पब्लिक नहीं रहेगा स्टूडेंट, पर्सनल रहेगा। Okay student, thank you student, thank you very much.